नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों JRF हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई चार पढ़ रहे थे और जिसमें हमने बहुत सारी चीज़ें कंप्लीट कर ली थी, चाहे आपका गांधी दर्शन हो, चाहे आपका अंबेडकर दर्शन या फिर लोहिया दर्शन की बात की जाए। और इसके रिगार्डिंग या इससे रिलेटेड हमने बहुत सारी आपकी जो Mock Test हैं वो भी कर लिए हैं। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप इकाई चार के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। और इसके साथ ही साथ दोस्तों एक महत्वपूर्ण चीज़ और भी है कि यूजीसी नेट की तैयारियों कर रहे तैयारियाँ कर रहे छात्रों के लिए हमने प्रीवियस ईयर पेपर के लगभग थाउजेंड जो क्वेश्चन की सीरीज़ है वो लाई है और डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपके पास वो एक हज़ार प्रश्न व्याख्या सहित जो हमने रखे हैं वो होने चाहिए और आपकी तैयारियों में ज़्यादा निखार आए तो आप उन एक उन प्रश्नों को एक बार ज़रूर देखें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। महज हंड्रेड रुपीज़ के आसपास चार्जेस हैं और आपको ये उपलब्ध हो जाएंगे। आज हम इसमें देखिए अपना अलग जो Mock Test की सीरीज़ हमने चलाई है इसको कंटिन्यू करने जा रहे हैं। इससे पहले भी हमने दो तीन Mock Test कर लिए थे जो 2021 की तैयारियों के लिए हमने ये शुरुआत की है और आप चाहें तो उन Mock Test को भी दे सकते हैं। वहाँ पर हमने विस्तार से व्याख्या सहित प्रश्नों को discuss करने की कोशिश की है और आज हम इसमें 26 से लेकर के 40 तक जो प्रश्न हैं उनको करने चाह रहे हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और सबसे पहले हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या 26। तो यहाँ पर देखिए आपने देखा होगा यूजीसी नेट की परीक्षा में इस तरीके की जो प्रश्न है वो ज़्यादातर पूछते पूछे जा रहे हैं अब आपको कि संगत असंगत कथन आपको दे दिए जाते हैं कि दो कथन आपके संगत होंगे, दो असंगत होंगे। इस तरीके से आपको समझना है। और खासकर आपका जो इकाई चार है देखिए ये न सिर्फ आपका जो फैक्चुअल है बल्कि इसको आपने कंसेप्चुअल जो तरीके से पढ़ने की कोशिश करनी है, क्योंकि आपका जो चौथा यूनिट है वो ज़्यादातर तथ्यों के आधार पर नहीं बल्कि आपकी जो दूसरी चीज़ें हैं उनके आधार पर चलता है, जो आपका कॉन्सेप्ट बेस पर इसको ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत है। और आज का जो हमारा ये Mock Test है ये मेनली दो टॉपिक्स हमने इसमें रखे हैं, आपका यूनिट चार और यूनिट पाँच जो कविता वाला पोर्शन है उसके भी कुछ प्रश्न हमने इसमें रखे हैं और साथ ही साथ इकाई चार से भी हमने इसमें प्रश्न रखे हैं। तो देखिए यहाँ पर प्रश्न संख्या छब्बीस ये कहता है कि भारतीय नवजागरण व सामाजिक सुधार आंदोलनों के संबंध में संगत कथन बताइए। तो संगत और असंगत में कंफ्यूज नहीं होना है। ये छोटी सी मिस्टेक हम परीक्षा में कई बार करते हैं कि पूछा कुछ होता है और हम उत्तर उसका कुछ और करके आते हैं। तो यहाँ पर संगत का मतलब है सही कथन आपने बताना है। तो देखिए समाज सुधारकों ने धर्म का मानवतावादी व उपयोगितावादी दृष्टिकोण प्रस्तुत किया है। तो इकाई चार जब हम पढ़ रहे थे नवजागरण, भारतीय नवजागरण के संबंध में, तो वहाँ पर हमने विस्तार से इन चीज़ों को पढ़ा है। आप उन लेक्चर्स को देखेंगे तो ये प्रश्न आपके लिए बहुत ही सिंपल से हो जाएंगे। तो देखिए समाज सुधारकों ने जो धर्म का जो मानवतावादी व उपयोगितावादी दृष्टिकोण प्रस्तुत किया है, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, तो विकल्प नंबर एक इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। और आगे देख लेते हैं अगले जो विकल्प हैं वो कौन-कौन से हैं। तो इसमें देखिए लिखा गया है कि आंदोलनों का जो उद्देश्य सुधारात्मक और संरचनात्मक परिवर्तन लाना था। तो यहाँ पर ये वाला जो कथन है आधा सही है और आधा गलत है। जितने भी आपके जो समाज सुधार के आंदोलन रहे, चाहे आपका प्रार्थना समाज रहो, चाहे आपका रामकृष्ण मिशन हो, है ना, या थियो, थियोसोफिकल सोसाइटी हो, जितने भी आंदोलन या ये संस्थाएं रही हैं, इन का जो मुख्य उद्देश्य क्या था, सुधारात्मक था। ठीक है, तो सुधारात्मक था ये चीज़ ठीक है, लेकिन संरचनात्मक परिवर्तन लाना इसमें नहीं था। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है कि इसमें सिर्फ और सिर्फ आपका सुधारात्मक था, संरचनात्मक परिवर्तन लाना नहीं था इनका उद्देश्य इन आंदोलनों का। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए तीसरा, राजा राम मोहन राय को हिंदी नवजागरण का अग्रदूत माना जाता है, जिनके प्रयासों से सती प्रथा पर प्रतिबंध लगा। तो देखिए यहाँ पर ये छोटी सी मिस्टेक यहाँ पर है, गलती है इसमें कि राजा राम मोहन राय को हिंदी नवजागरण का अग्रदूत नहीं बल्कि भारतीय नवजागरण का अग्रदूत माना जाता है। अगर हम बात करें हिंदी नवजागरण के अग्रदूत की, तो हिंदी नवजागरण के अग्रदूत कौन माने जाते हैं, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को माना जाता है, और जिनका जन्म 1880 और जिनकी मृत्यु 1885 में हुई थी। ठीक है, तो जो भारतेंदु हरिश्चंद्र थे वो थे हिंदी नवजागरण के अग्रदूत, राजा राम मोहन राय होंगे यहाँ पर भारतीय नवजागरण के अग्रदूत। बाकी आगे की जो लाइन है वो बिल्कुल सही है इसमें कि जिनके प्रयासों से सती प्रथा पर प्रतिबंध लगा था। ठीक है, तो ये छोटी सी गलती इसमें थी, इसलिए ये वाला वाक्य आपका क्या होगा, गलत होगा। नेक्स्ट देखिए, ये आंदोलन केवल आस्था और भावुकता पर केंद्रित थे, तो ये वाला कथन भी क्या है, गलत है। क्यों? क्योंकि जो भी आपके आंदोलन थे वो आस्था और भावुकता पर केंद्रित ना होकर क्या थे, उसमें तर्क और बुद्धि को भी केंद्र में रखा गया था। ठीक है, जिसमें ज्ञान शिक्षा की बात भी कही गई थी। कोरी आस्था और भावुकता इसमें नहीं देखने को मिलती है, साथ ही साथ इसमें तर्क और बुद्धि का भी समावेश रहता है। तो इस तरीके से आपका ये छब्बीसवां प्रश्न था, जिसमें सही जो उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर एक कि जो आपके समाज सुधारक थे उन्होंने क्या किया, धर्म का मानवतावादी और उपयोगितावादी दृष्टिकोण स्थापित किया। तो एक इसका सही उत्तर होगा, बाकी जो मैंने आपको विस्तार से बता दिए। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 27 है। देखिए, भारत में हुए सांस्कृतिक जागरण, धार्मिक तथा सामाजिक सुधार से संबंधित संस्थाओं को उनके स्थापना वर्ष के आधार पर सही क्रम में रखना है। ठीक है, जितने भी आपकी जो जागरण सुधार के जो संस्थाएं रही हैं वो कब बनी हैं, है ना, उनको आपने क्रमानुसार रखना है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आर्य समाज है। तो आर्य समाज की स्थापना किसने की थी, ये की थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने 1875 में। ठीक है, अगला है देखिए सत्यशोधक समाज। तो सत्यशोधक समाज इस संस्था के जो संस्थापक रहे हैं ये हैं आपके ज्योतिबाबाई फुले। ठीक है, तो इसका जो समय है देखिए ये कब है, सत्यशोधक समाज का, यह है अठारह सौ तिहत्तर। नेक्स्ट देखिए प्रार्थना समाज। तो प्रार्थना समाज आप सब लोग जानते हैं कि प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी, इसके संस्थापक कौन थे, तो ये गोविंद रानाडे थे, लेकिन साथ ही साथ इसमें आत्माराम और देवेंद्र नाथ भी रहे हैं और इन्होंने केशव चंद्र सेन के सहयोग से इसकी स्थापना की थी प्रार्थना समाज की। और ये कब था इसका समय, अठारह सौ सड़सठ, ठीक है। नेक्स्ट देखिए रामकृष्ण मिशन। तो रामकृष्ण मिशन स्वामी विवेकानंद के द्वारा, ठीक है, ये इसका जो समय है देखिए 97। तो सही जो विकल्प होना चाहिए देखिए इसमें विकल्प नंबर तीन होना चाहिए। प्रार्थना समाज सबसे पहले आएगा 67 में, सत्यशोधक फिर आपका 73 में, आर्य समाज आएगा उसके पश्चात 75 में, और रामकृष्ण मिशन आ जाएगा आपका आखिर में सबसे लास्ट में, ठीक है, अठारह सौ संतानवे। तो इस तरीके से इसका क्रम अनुसार वाला जो प्रश्न है वो आपका कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे कि यूजीसी नेट की परीक्षा में अब जो आपके ये सीक्वेंस वाले प्रश्न है हाल पहले की अपेक्षा थोड़ा कम पूछे जा रहे हैं, लेकिन इनका पूछने का जो तरीका है वो किसी भी तरीके से हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी आपके ये धार्मिक संस्थाएं थी, है ना, समाज सुधारक, इनको क्रमानुसार रखने को कहा गया था। तो सही जो उत्तर होगा विकल्प नंबर तीन। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 28 देखिए, चौखंबा योजना के अंतर्गत नहीं है। तो सबसे पहली बात तो यही है कि चौखंबा योजना की जो ये बात है ये किसने कही है, तो ये कही थी आपके राम मनोहर लोहिया ने, और लोहिया दर्शन से रिलेटेड इसको माना जाना चाहिए। और लोहिया दर्शन के ऊपर हमने अभी एक दिन पहले ही लेक्चर तैयार किया है, तो आप चाहें उस लेक्चर को भी देख सकते हैं। वहाँ पर हमने राम मनोहर लोहिया और उनके विचारों के संबंध में विस्तार से बातें कही हुई हैं। और चौखंबा योजना में जो चार महत्वपूर्ण चीज़ें हैं देखिए, उनमें से एक यहाँ पर नहीं है, वो कौन सी नहीं है। तो सबसे पहले इसमें ग्राम है, उसके बाद मंडल है, फिर प्रांत और फिर देश। तो यहाँ पर जो चौखंबा योजना के अंतर्गत नहीं है देखिए वो आपका देश, देश की जगह कौन से आएगा आपका, ये आएगा सरकार, ठीक है, आपका सरकार आ जाएगा इसमें जो चौथा है, ठीक है। ग्राम, मंडल, प्रांत या फिर आपका केंद्र जिसको कह सकते हैं, सरकार की जगह आप कह सकते हैं केंद्र, ठीक है। तो ये इसमें सही हो जाएगा, ठीक है, देश इसमें नहीं होगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 29 है देखिए, नवजागरण या पुनर्जागरण के लिए नवोत्थान नाम किसने दिया। तो आप देखेंगे कि जो नवजागरण है या जिसको पुनर्जागरण या पुनरुत्थान के नाम से अभिहित किया गया है, तो सबसे पहले आप देखेंगे कि जो नवजागरण है या पुनर्जागरण है उसके लिए रेनेसा शब्द का प्रयोग किया था, वो किया था मिशे सेठ ने, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कहा गया है कि ये नवोत्थान है, तो मिशे सेठ खुद ही बाहर निकल गया इसमें से। अब हमारे पास रहते हैं तीन विकल्प। तो रामविलास शर्मा, इन्होंने तो नवजागरण नाम दिया है। अब डॉक्टर मैनेजर पांडे हैं, इन्होंने कोई नवजागरण के संबंध में कोई बड़ी बात नहीं कही है, लेकिन इन्होंने रामविलास शर्मा के संबंध में एक कोटेशन कही है जो हमने अपने लेक्चर में सबसे पहले ही दिन रख लिया था। तो आप उस लेक्चर में देख सकते हैं कि रामविलास शर्मा के संबंध में मैनेजर पांडे क्या कहते हैं। तो अब हमारे पास एक ही विकल्प बचता है, वो है रामधारी सिंह दिनकर। तो रामधारी सिंह दिनकर ने पुनर्जागरण या नवजागरण के लिए कहा है नवोत्थान, ठीक है। और ये बात इन्होंने कहाँ पर कही है, जो संस्कृति के चार अध्याय इनकी जो प्रसिद्ध काव्य, प्रसिद्ध कृति मानी जाती है देखिए, उसमें इन्होंने यह बात कही है। और संस्कृति के चार अध्याय हमारे पाठ्यक्रम में भी शामिल है यूजीसी नेट के, तो ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वहाँ पर इन्होंने इसको कहा है नवोत्थान। तो इस तरीके से आपको एलिमिनेट करने की जो अपनी क्षमता है उसको बढ़ाना है कि आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही विकल्प में सीमित नहीं होना है, जो अन्य विकल्प हैं उनसे भी आपके प्रश्न कई बार स्वतः ही ठीक हो जाते हैं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। यहाँ पर प्रश्न संख्या थर्टी है, देखिए स्थापना और तर्क। तो इस तरीके के प्रश्न भी यूजीसी नेट हिंदी की परीक्षा में पूछे ही जाते हैं। स्थापना और तर्क से रिलेटेड इन दोनों को आपने ध्यानपूर्वक पढ़ना है। अगर आपकी स्थापना वाली बात तर्क में कही गई है तो कई बार संभावनाएं बन जाती हैं आपके दोनों के सही होने की, लेकिन इसके साथ ही साथ आपको यहाँ भी डीप नॉलेज का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इस तरीके के प्रश्नों को करने के लिए। यहाँ पर देखिए कहा गया है कि हिंदी नवजागरण का आरंभ अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम से माना जाता है, जिसको महाविद्रोह के नाम से भी जाना जाता है, जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जिसको माना जाता है। तो देखिए हिंदी नवजागरण का आरंभ कब से माना जाता है, यहीं से माना जाता है। तो ये बात क्या है, बिल्कुल सही है। और हिंदी का जो सीधा संबंध वो किससे है, आधुनिक काल से है। तो ये दोनों ही कथन क्या हैं, सही हैं। तो विकल्प नंबर दो इसका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या थर्टी वन है, देखिए अंबेडकर के संबंध में असत्य कथन बताइए। तो देखिए जो डॉक्टर अंबेडकर भीमराव सॉरी अंबेडकर थे, ठीक है, इनके संबंध में गलत जो कथन है वो आपने बताना है। तो देखिए संविधान सभा में प्रारूप समिति के ये अध्यक्ष थे, ठीक है, तो ये बात क्या है, बिल्कुल सही है। और रिजर्व बैंक की स्थापना में विशेष योगदान, ये भी सही बात है। और ये चीज़ें हमने पहले ही अंबेडकर दर्शन में पढ़ ली थी, जहां पर हमने भीमराव अंबेडकर के बारे में विस्तार से इनके दर्शन के बारे में पढ़ा था, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें इसमें सही हैं। फिर है दलित अस्मिता पत्रिका के ये प्रथम अध्यक्ष थे, तो ये बात क्या है, ये गलत है। जो दलित अस्मिता पत्रिका के प्रथम अध्यक्ष ये नहीं थे, ठीक है। इसके जो संपादक है देखिए आपके जो दलित अस्मिता पत्रिका है विमल थोरात, और ये आपकी किस तरीके की पत्रिका है, त्रैमासिक पत्रिका है जो दिल्ली से प्रकाशित होती है, ठीक है। स्वतंत्र भारत के ये पहले विधि व न्याय मंत्री थे, तो ये बात भी क्या है, सही है। तो विकल्प नंबर तीन इसमें क्या हो जाएगा, ये आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें इस प्रश्न की सही हैं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या थर्टी टू है, देखिए गांधी तथा मार्क्स के पास सीखने के लिए बहुमूल्य कोश है, यह कथन किसका है? तो देखिए जयप्रकाश नारायण, ये आपके गांधीवाद गांधीवादी विचारधारा से क्या है, प्रभावित रहे हैं, ठीक है। विनोबा भावे, इनका संबंध भी गांधीवाद से था। लेकिन जो राम मनोहर लोहिया है देखिए ये जो आपका मार्क्स और गांधी, इन दोनों की कुछ एक चीज़ों को इसने आत्मसात करके नवीन समाजवाद की स्थापना की थी और ये चीज़, ये जो कथन है, ये राम मनोहर लोहिया ने ही कहा है। गांधी तथा मार्क्स के पास सीखने के लिए बहुमूल्य कोश है। तो ये वाला कथन इसमें अपने आप में सही हो जाएगा, विकल्प नंबर तीन। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या तैंतीस है यहाँ पर देखिए, प्रयोगवाद का मूल आधार क्या है? तो ये कविता वाले पोर्शन से आपका प्रश्न यहाँ पर रखा गया है कि जो प्रयोगवाद है, सबसे पहली बात यह है कि प्रयोगवाद का समय कब से कब तक है और प्रयोगवाद की जो शब्द का जो प्रथम प्रयोग किसने किया है, ये छोटे छोटे प्रश्न भी आपको पता होना चाहिए। आप चाहें तो हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए प्रयोगवाद का जो मूल आधार है वो क्या है पूछा गया है। तो देखिए प्रयोगवाद का जो मूल आधार है वो है आपका व्यक्तिकता, विकल्प नंबर एक इसमें सही होगा, जो जिसको हम कहेंगे व्यष्टि चेतना। ठीक है, मैंने देखा एक बूंद सहसा उछली, ये वाली बात जो करते हैं आपके अज्ञेय जी करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इन्होंने व्यक्तिकता की बात कही है, बाकी चीज़ें इसमें नहीं होंगी। तो प्रयोगवाद का मूल आधार होगा आपका व्यष्टि चेतना या व्यक्तिकता, विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट है, देखिए यहाँ पर प्रगतिवादी मूल्यों की पहचान कीजिए। तो पहले प्रयोगवादी मूल्य थे, अब आपका प्रगतिवादी मूल्यों की पहचान आपने करनी है। तो देखिए इसमें यथार्थ चेतना है, इतिहास बोध है, व्यष्टि चेतना या फिर एकेश्वरवाद। तो व्यष्टि चेतना की बात हमने कहाँ पर देखी, वो हम पहले ही प्रश्न में पढ़ चुके हैं इससे पहले कि वो आपका प्रयोगवाद में आता है। फिर एकेश्वरवाद की बात भी इसमें नहीं है आपके जो प्रगतिवाद में है। तो फिर बचता है आपका यथार्थ चेतना, तो ये प्रगतिवादी इस बात को मानते थे। दूसरा आपका इतिहास बोध, ये भी इनसे रिलेटेड माना जाता है। और प्रगतिवाद साहित्य में जो प्रगतिवाद है, राजनीति में वही क्या है आपका मार्क्सवाद है। ठीक है, तो ये जो आप देखेंगे कि यथार्थ चेतना और इतिहास बोध ये दोनों मार्क्सवाद से रिलेटेड चीज़ें भी मानी जाती हैं और प्रगतिवाद से भी संबंधित यही जो इनके मूल्य माने जाते हैं। तो सही उत्तर इसका क्या होगा, देखिए आपका विकल्प नंबर एक और जो दो, ठीक है, दो और तीन, मतलब सॉरी एक और दो, विकल्प नंबर तीन है देखिए एक और दो, यथार्थ चेतना और इतिहास बोध, तो ये आपके प्रगतिवादी मूल्य हो जाएंगे। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या थर्टी फाइव है यहाँ पर देखिए जी, माल देखिए दाम बताऊंगा, बेकाम नहीं है काम बताऊंगा, यह काव्य पंक्ति किसकी है? काव्य पंक्तियों के बारे में भी आपको थोड़ी बहुत जानकारी रखना बहुत ज़रूरी है। जो जो भी आपके पाठ्यक्रम में शामिल जितनी भी कविताएं लगी हैं, आधुनिक से आपके भारतेंदु युगीन कविताओं से लेकर के आखिर तक सुदामा पांडे धूमिल की जो आखिरी हमारे पाठ्यक्रम में शामिल कविता है, देखिए वहाँ तक आपने जो जो भी इनकी प्रमुख है, चाहे भूल गलती हो, चाहे ब्रह्म राक्षस हो, मुक्तिबोध की, ठीक है, अकाल और उसके बाद की बात कही गई हो, उनमें जो प्रमुख प्रमुख कविताएं हैं उनको आपने ज़रूर पढ़ के जाना है, क्योंकि उनकी पंक्तियां कई बार परीक्षा में पूछी जाती हैं। तो यहाँ पर जी माल देखिए दाम बताऊंगा, काम नहीं है काम बताऊंगा, बेकाम नहीं है। ठीक है, तो यह काव्य पंक्ति किसकी है? ये भवानी प्रसाद मिश्र जी की है। आपका गीत फरोश जो इनकी कविता है देखिए उससे ये पंक्तियाँ ली गई हैं। जी हाँ, मैं तरह तरह के गीत बेचता हूँ, ये कविता इनकी इस तरीके से है। तो यहाँ पर इन इनकी जो ये पंक्तियाँ ली गई हैं गीत फरोश कविता से ली गई हैं। और इसके साथ ही साथ भवानी प्रसाद मिश्र की जो दूसरी महत्वपूर्ण कविता भी है हमारे पाठ्यक्रम में शामिल देखिए, वो है सतपुड़ा के जंगल। तो उससे रिलेटेड प्रश्न प्रीवियस ईयर पेपर में पूछा गया था। ठीक है, तो सही उत्तर इसका भवानी प्रसाद मिश्र होगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए, स्थापना में कहा गया है, छायावाद के संबंध में मान्यता है कि किसी कविता के भावों की छाया यदि कहीं अन्यत्र जाकर पड़े तो उसे छायावादी कविता कहना चाहिए। तो ये वाला कथन आपने बहुतों बार पढ़ा होगा छायावाद के संबंध में, तो ये बात क्या है, बिल्कुल सही है। तर्क कहते हैं क्योंकि छायावादी कविता अन्योक्ति से अधिक नहीं है। तो दोनों ही कथन ये क्या है, बिल्कुल सही हैं, स्थापना भी और तर्क भी। तो विकल्प नंबर चार इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए थर्टी सेवन, गंगावतरण और हिंडोला काव्य कृतियों का संबंध किससे है? तो देखिए जो आपके द्विवेदी युगीन जो ब्रज भाषा के कवि रहे हैं, देखिए जगन्नाथ दास रत्नाकर, जिनका उपनाम जकी के नाम से जिनको जाना जाता है, इनकी ये महत्वपूर्ण कृतियाँ हैं। ठीक है, इसके अलावा इन्होंने इनकी जो प्रसिद्ध रचना मानी जाती है, जो आपकी उद्धव शतक इन्होंने 1929 में लिखी थी, वो भी इन्होंने लिखी है, गंगा अवतरण और हिंडोला। तो आपने देखा होगा कई बार ऐसी दो दो पंक्तियाँ या कूट में इनको दिया जाता है कि किन का संबंध रत्नाकर से है या किन का नहीं है। ठीक है, तो ऐसे प्रश्न भी अब लगातार पूछे जा रहे हैं कि दो पंक्तियाँ, दो आपके जो काव्यकृतियाँ हैं वो होंगी, जो दो नहीं होंगी, तो इनको भी आपने याद रख लेना है जो जो भी महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो रत्नाकर इसका सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 38 है। यहाँ पर देखिए, मार्क्सवाद बनाम मानवतावाद को केंद्र में रखकर लिखी गई निराला की कविता कौन सी है? तो देखिए, मार्क्सवाद और मानवतावाद को केंद्र में रखकर जो लिखी गई निराला की महत्वपूर्ण कविता है, ये भी हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है, वो है कुकुरमुत्ता। ठीक है, तो विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। और हास्य व्यंग्यात्मक कविता है ये, जिसमें इन्होंने पूंजीपात पूंजीवाद की जो है खिलाफत की है निराला ने। ठीक है, हालांकि भिक्षुक और विधवा, भिक्षुक कविता भी इनकी क्या है, थोड़ी सी प्रगतिशील चेतना वाली आप कह सकते हैं, लेकिन उसमें आपका जो करुणा का पुट हमें ज़्यादा देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा इसका वो होगा आपका विकल्प नंबर तीन कुकुरमुत्ता। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या थर्टी नाइन है। देखिए, हमारे मत में हिंदी और उर्दू दो बोली न्यारी न्यारी हैं, यह कथन राजा लक्ष्मण सिंह ने अपनी किस रचना के प्राकथन में कहा है? तो यहाँ पर एक बात तो आपकी खुद ही स्पष्ट हो जाती है कि यह कथन किसका है, राजा लक्ष्मण सिंह का है। तो राजा लक्ष्मण सिंह, ये इनकी जो भाषा है देखिए वो किस तरीके की भाषा थी, इनकी भाषा में आपका जो पाया जाता है कि इसमें संस्कृतनिष्ठ हिंदी के ये पक्षधर माने जाते हैं जो राजा लक्ष्मण सिंह थे। ठीक है, लेकिन अगर हम राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद की बात करते हैं देखिए, तो वो कि, किसके समर्थक थे, उर्दू मिश्रित, जो अरबी फारसी मिश्रित हिंदी, उसको वो ज़्यादा तवज्जो देते थे राजा जो आपके शिव प्रसाद सितारे हिंद थे। यहाँ पर राजा लक्ष्मण सिंह की बात कही गई है, तो ये संस्कृत निष्ठ हिंदी की बात करते थे। तो यहाँ पर पूछा यह गया है कि इनका जो हमारे मत में हिंदी और उर्दू दो बोली न्यारी न्यारी हैं, यह कथन इन्होंने अपनी किस रचना के प्राकथन में कहा है। तो देखिए इनकी जो प्रमुख रचनाएं यहाँ पर रखी गई हैं, जैसे आपका जो कालिदास थे, इनके तीन ग्रंथों का अनुवाद इन्होंने किया है। जो तीन ग्रंथ यही हैं आपका, शकुंतला है, रघुवंश और मेघदूत है। शकुंतला की रचना अठारह सौ बासठ में हुई थी और रघुवंश अठारह सौ अठहत्तर में, और मेघदूत इन्होंने लिखा था अठारह सौ बयासी में इनका अनुवाद किया था। तो इसका जो सही उत्तर होगा, देखिए ये बात इन्होंने कहाँ पर कही थी, ये इन्होंने रघुवंश जो इनकी रचना है एटीन सेवेंटी एट में लिखी गई थी, उसके गद्य अनुवाद के प्राकथन में इन्होंने यह बात कही है। तो इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर मैंने आपको ये प्रश्न भी रख दिया है। तो चलिए आज का आखिरी प्रश्न देख लेते हैं। आखिरी प्रश्न हम हर बार की तरह इस तरीके से ही रखते हैं कि एक जो शब्द है वो किस भाषा से लिया गया है। इस तरीके का प्रश्न आप देखते हैं कि लगातार यूजीसी नेट की परीक्षा में पिछले दो तीन बार से पूछा जा रहा है कि ये जो शब्द है वो किस भाषा से लिया गया है। ठीक है, तो यतीम शब्द किस भाषा का है, देखिए यह है आपका विकल्प नंबर चार, अरबी भाषा का शब्द। यहाँ पर आपने फोकस करना है जो आपका अरबी, फारसी और जो भी चार यहाँ पर विकल्प रखे हुए हैं, देखिए पुर्तगाली और तुर्की, तो इन भाषाओं के शब्दों को आपने ज़रूर पढ़ के जाना है, क्योंकि यहीं से ही लगातार प्रश्न पूछे जा रहे हैं। ठीक है, तो ये थे आज के दस पंद्रह क्वेश्चन दोस्तों। अगर इन प्रश्नों में मुझसे कहीं पर कोई गलती हो गई हो या आपको कुछ एक और सुझाव हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर कह सकते हैं। और इसके साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लीजिए, ताकि आप तक हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में फैलाइए। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।